दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट जीके में हम देखने वाले हैं टॉप 27 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, फटाफट जीके की video only top study YouTube channel पर रात में 9 बजे रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा एक संवैधानिक निकाय है? मेरे प्यारे दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा एक संवैधानिक निकाय है? तो राइट आंसर रहेगा वित्तीय आयोग, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, वित्तीय आयोग दोस्तों आर्टिकल 280 के अंतर्गत आता है, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य की नींव किस युद्ध के बाद पड़ी? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा पानीपत का प्रथम युद्ध। और पानीपत का प्रथम युद्ध दोस्तों 1526 में हुआ था, ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, टिपानी निम्न में से किस राज्य का लोक नृत्य है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा गुजरात का, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। और इस प्रकार के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं भाई। जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? दोस्तों, जीव विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है, यानी कि फोर का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, राष्ट्रपति पर महाअभियोग की शुरुआत संसद के किस सदन में की जा सकती है? दोस्तों, पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लोकसभा राज्यसभा दोनों में, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, इस मास्टर PDF में आपको हर एक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएंगे, जिसमें आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, all subject की PDF इसमें मिलेगी और Current Affairs 2023 की भी PDF इसी में मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मास्टर PDF का जो लिंक है आपको हमारे व्हाट्सअप नंबर पे भी मिल जाएगा, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस पर भी आप पेमेंट कर सकते हैं। ये मास्टर PDF हमारी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की है पूरी लाइफ टाइम के लिए, बट अभी जो ऑफर चल रहा है उसमें ये PDF आपको केवल वन फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगी। तो ध्यान से इसे समय के साथ में ज्वाइन कर लेना, और ये हमारा व्हाट्सअप नंबर हर एक स्लाइड में लिखा हुआ मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है?
छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो राइट आंसर इज पाँच सौ बावन, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन है, तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान में माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाया था? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तेजपाल ने, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। आठवां क्वेश्चन है, उत्तर पूर्व की पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? उत्तर पूर्व की पहाड़ियों को मेरे प्यारे दोस्तों क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? पूर्वांचल, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का शहर सहारनपुर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों, लकड़ी पर नक्काशी के कुटीर उद्योग के लिए, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये भी याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, शक संवत किसने और कब शुरू किया था? सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर कर देना, और फटाफट GK की सारी वीडियोस एक साथ देखना चाहते हैं तो या तो आप यूट्यूब पर सर्च करना Only Topstudy Fatafat GK Playlist, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर भी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा कनिष्क ने 78 ईस्वी में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? कवक की कोशिका भित्ति दोस्तों किससे बनी होती है? तो राइट आंसर इज काइटिन से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, याद रखना है। लेथेनाइड और एक्टिनाइड है, क्या है दोस्तों ये? ये दोनों एफ ब्लॉक तत्व हैं, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर रहेगा आ, लालजी सिंह को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा तेरहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत में किस प्रकार की आपात स्थिति अभी तक केवल एक बार लागू की गई है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आंतरिक आपात स्थिति। तो right answer is option A, fourteen का सही उत्तर। दोस्तों विभवांतर की एसआई इकाई क्या है?
तो राइट आंसर रहेगा वोल्ट, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना के समय योजना आयोग के अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा N A two C O three, यानी कि सोडियम कार्बोनेट। सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मानस राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा असम राज्य में, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। उन्नीसवां क्वेश्चन है, भारत का सबसे पुराना परमाणु अनुसंधान रिएक्टर है। तो उन्नीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अप्सरा, यानी कि दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा। सीजर कप का संबंध किस खेल से है? देखिए सीजर कप का संबंध मेरे प्यारे दोस्तों फुटबॉल से है, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 21 है, दूसरी पंचवर्षीय योजना में किस पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा भारी उद्योगों के विकास पर, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, भारत में पहला नोबेल प्राइज किसे आ, मिला था? मेरे प्यारे दोस्तों इसमें से देखिए तीन क्वेश्चन बनते हैं। भारत में पहला नोबेल प्राइज किसे मिला था? एक तो यह है रविंद्रनाथ टैगोर जी, आंसर हो गया। कब मिला था? 1913 में मिला था, ये एक दूसरा क्वेश्चन हो गया। और किस क्षेत्र में मिला था? तो साहित्य के क्षेत्र में इनको मिला था, ये तीसरा क्वेश्चन हो गया। यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये तीनों आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, डायनामो किस सिद्धांत पर काम करता है? तो दोस्तों ये करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देश में कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु वित्तीय सुविधा उपलब्ध कराने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? तो चौबीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा नाबार्ड, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पच्चीसवां क्वेश्चन है, राउरकेला स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है?
राउरकेला स्टील प्लांट मेरे प्यारे दोस्तों उड़ीसा राज्य में स्थित है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। छब्बीसवां क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्य हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं? प्यारे दोस्तों, नेपाल के साथ में सीमा साझा करने वाले कितने राज्य हैं? तो राइट आंसर रहेगा फाइव, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, उड़ीसा के उदयगिरी का हाथी गुफा शिलालेख किसने लिखा था? तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा खारवेल ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। ये भी आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो ये आपके लिए मैंने टेस्ट क्वेश्चन रखा है और ये क्वेश्चन अभी इसी वीडियो में कवर भी किया था। तो जल्दी से इस टेस्ट के क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Only top study app download नहीं किया तो ऐप डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा। उसके बाद में करंट अफेयर की PDF, यूट्यूब की भी कई फ्री PDF आपको यहाँ से मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं मास्टर PDF के बारे में। और देखिए हमारी 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो मास्टर PDF है, अभी ऑफर के साथ में ये 6000 के बजाय आपको इसमें मिलेंगे साढ़े आठ हज़ार क्वेश्चन। और ये पाँच सौ रुपये की जो PDF है हमारी, ये मिलेगी आपको मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में, यानी कि ये डबल ऑफर आपको कभी दोबारा से नहीं मिलने वाला है। अगर आपको ये PDF लेनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ पर क्लिक करिए, पेमेंट करिए और ये सारी PDF इसके साथ 2023 की करंट अफेयर की भी PDF वो भी आप प्राप्त कर सकते हैं। व्हाट्सअप पर लेना है तो व्हाट्सअप नंबर ये है हमारा, व्हाट्सअप पर मैसेज करिए, वहाँ पर पेमेंट करने के लिए लिंक भेजा जाएगा, उस पर पेमेंट करिए, उसके बाद PDF मिल जाएगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thank you so much, bye bye everyone, take care.